गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के daily current affairs की सीरीज में स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं आज के सेशन को। आज के सेशन में हम 13 जून के सभी करंट अफेयर को डिटेल में डिस्कस करेंगे। सभी क्वेश्चन एग्जाम रिलीवेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए सेशन में एंड तक बने रहिए। पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। पीडीएफ आपको Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है, तो वहां से आप इसे कलेक्ट कर लीजिएगा। शुरू करते हैं 13 जून के करंट अफेयर को, लेकिन सबसे पहले क्वेश्चन ऑफ द डे ध्यान से सुनिए। जनरल टूलेम किस देश के प्रेसिडेंट नियुक्त किए गए? हाल ही में किस राज्य में सागा दावा बौद्ध त्योहार आयोजित किया गया? और माउंट मेरापी किस देश में स्थित ज्वालामुखी है? तीनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं हमने प्रीवियस करंट अफेयर में डिस्कस किए हैं, तो नोट कीजिएगा। और मिड वीडियो में और क्वेश्चन एड ऑन होंगे तो उनको भी ध्यान से सुनिए, सबको इकट्ठा कीजिए और कमेंट में आंसर कीजिएगा। तब तक हम चलते हैं आज के करंट अफेयर के पहले क्वेश्चन पर। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2024 में भारत की रैंक क्या है? देखिए, पहले तो ये जान लेते हैं कि इंडेक्स कौन जारी करता है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा इस इंडेक्स को जारी किया जाता है, global gender gap index. Clear? अब किस आधार पर जारी किया जाता है? तो किसी भी देश में मेल और फीमेल में कितनी ज्यादा अनइक्वलिटी है, या फिर यूं कहें कि कितनी ज्यादा इक्वलिटी है, इस आधार पर इस इंडेक्स को तैयार किया जाता है। अगर असमानता है तो इंडेक्स में सबसे निचली रैंक मिलेगी, और अगर मेल और फीमेल में समानता है किसी भी देश में वर्क प्लेस को लेकर अलग-अलग डायमेंशंस के आधार पर मापा जाता है, तो इनमें अगर समानता है तो सबसे हाई रैंक दी जाएगी, और अगर असमानता है तो नीचे की रैंक दी जाएगी। ओके, तो ये ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है। 2024 में भारत को इस इंडेक्स में 129वीं रैंक पर रखा गया है। 2023 में जब ये इंडेक्स आया था तब भारत को रैंक दी गई थी 127वीं। मतलब भारत में, आ, जो ये जो इंडेक्स है इसमें भारत की दो रैंक में गिरावट हुई है। मतलब पहले कितनी थी 127 और अब कितनी है 129। मतलब असमानता भारत में कहीं ना कहीं मेल और फीमेल में बड़ी है। ठीक है, तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स से 2024 का भारत को 129वीं रैंक दी गई है 2024 में। अब यहां पर कैजुअली हम डिस्कस कर लेते हैं 2024 के इंडेक्स को। देखिए जारी कौन करता है ये क्लियर हो गया, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। इस बार ये 18वां संस्करण था, 146 कंट्रीज को इसमें इंक्लूड किया गया और भारत को 129th रैंक पर रखा गया। पहले भारत 127th रैंक पर था 2023 में और अब रैंक है 129वीं।
अब यहां पर बात आती है कि टॉप तीन देश इस इंडेक्स में, तो पहले नंबर पर आइसलैंड, दूसरे पर फिनलैंड और तीसरे पर है नॉर्वे। सबसे लास्ट रैंक पर रखा गया है सूडान को। सूडान जानते किस महाद्वीप में? कमेंट करिएगा। ओके, ठीक है। तो भारत को रैंक दी गई है 146 देशों में से 129वीं। कौन सा इंडेक्स है? ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2024। जारी किसने किया? World economic forum. अब बात आती है कि भारत की रैंक में गिरावट का कारण क्या है। तो देखिए, दो सेक्टर में भारत की रैंक गिरी है, जहां पर हमने प्रदर्शन मेल और फीमेल की इक्वलिटी में कम देखने को मिलता है, बेकार प्रदर्शन देखने को मिलता है। एक तो देखिए एजुकेशन एम्पावरमेंट में और इसके अलावा पॉलिटिकल एम्पावरमेंट में, यहां पर कहीं ना कहीं सशक्तिकरण में कमी आई है, मतलब महिलाओं का पार्टिसिपेशन इन क्षेत्रों में कहीं ना कहीं गिरा है। लेकिन इसके अलावा economic participation and opportunity and health and survival, in sector में कहीं ना कहीं भारत की जो स्थिति है उसमें सुधार हुआ है। फिर भी ऑल ओवर जो चार डायमेंशन है उनके आधार पर अगर काउंट करें तो भारत की रैंक गिरी है, 129वीं हो गई है 127वीं से। डन। इंडेक्स पहली बार जारी किया गया था 2006 में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। चार डायमेंशन मैंने आपको बताए। देखो, इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन एंड अपॉर्चुनिटी महिला और पुरुषों को कितनी ज्यादा है या महिलाओं को पुरुष के मुकाबले उतनी दी गई है या नहीं, एजुकेशन अपॉर्चुनिटी महिलाओं के पास है या नहीं, हेल्थ एंड सर्वाइवल कितना अच्छा है और पॉलिटिकल एम्पावरमेंट कितना अच्छा है, इस आधार पर इस इंडेक्स को तैयार किया जाता है। कौन सा इंडेक्स है? ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, ठीक है ना। तो 2006 में इसकी शुरुआत की गई थी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। ओके, तो चार डायमेंशंस भी यहां पर हमको क्लियर हो गए। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को आज का ऑफर ऑफ द डे बता देता हूं। तो आप सभी के लिए देखिए Calculation Booster मैथ्स का बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में अवेलेबल है। जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको मैथ्स में कैलकुलेशन में प्रॉब्लम होता है, हर्डल्स आते हैं, उनके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है। बायलिंगुअल कोर्स है, 20 प्लस आपको वीडियो लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा पीडीएफ और प्रैक्टिस सेट भी आपको आपके कोर्स के अंदर ही अवेलेबल हो जाएगा। काफी नॉमिनल चार्जेस हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां पर क्लिक करके आप इजीली मैथ्स के इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। डन, आगे बढ़िए। सेकेंड क्वेश्चन, भारत का तीसवां थल सेना अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो भारत के तीसवें थल सेना अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी।
ओके, क्या है ये? थल सेना अध्यक्ष। तो केंद्र सरकार ने लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी को भारत का तीसवां थल सेना अध्यक्ष हाल ही में नियुक्त किया। इनके पहले अभी तक इस पद पर मनोज पांडे हैं, जनरल मनोज पांडे। अब ये सेवानिवृत्त होंगे और 30 जून को शपथ लेंगे कौन? लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी। ठीक है ना, तो 30 जून को इनकी शपथ है और ये बनने वाले हैं आर्मी चीफ। अब अदर आर्मी चीफ की बात करें, ये तो हो गए थल सेना अध्यक्ष। यहां पर चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की बात करें तो इनके पद पर वर्तमान में जनरल अनिल चौहान हैं। Chief of the Indian navy की बात करें तो इस पद पर एडमिरल दिनेश त्रिपाठी हैं, जो कि 26वें नंबर के chief of the Indian navy है। और इनके अलावा अगर चीफ ऑफ एयर स्टाफ की बात करें तो 27वें चीफ ऑफ एयर स्टाफ के पद पर air chief marshal V R Chaudhari हैं वर्तमान में। ओके, इसके बाद अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। स्पेटियल ऑडियो का इस्तेमाल कर फोन कॉल करने वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन सी बनी है? तो स्पेटियल ऑडियो क्या होता है? थ्री डी सॉन्ग सुना है? थ्री डी सॉन्ग आप जब सुनते हैं तो आपको पूरा सॉन्ग, कभी आप हैंड फ्री लगा के या एयरबड लगा के अगर आप सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि पूरा आपको सॉन्ग घूमता हुआ दिखाई देगा, मतलब चारों दिशाओं से आवाज आती है, एक नेचुरल फील आता है। सही है कि मतलब कोई प्रेजेंट में है। तो यही रियल टाइम एक्सपीरियंस के लिए जो स्पेटियल ऑडियो है, इसके आधार पर फोन कॉल करने वाली पहली कंपनी बनी है हाल ही में नोकिया। आंसर हो जाएगा answer D. Okay, three D type आपको चारों दिशाओं से वॉइस सुनाई देगी तो आपको रियल एक्सपीरियंस मिलेगा वॉइस कॉल का। तो नोकिया ने स्पेटियल ऑडियो का उपयोग करके दुनिया का पहला फोन कॉल किया है, तो नोकिया ऐसी पहली कंपनी बन गई है। डन। यहां पर स्पेटियल ऑडियो, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, ऐसी तकनीक है जो ध्वनि को थ्री डी स्पेस में प्रस्तुत करती है। चारों दिशाओं में से अलग-अलग दूरियों से आवाज महसूस होती है, जिससे एक रियलिस्टिक है ना, एक बहुत ही नेचुरल एक्सपीरियंस देखने को मिलता है जो भी श्रोता है उसको। ओके, आपको पता है संगीत में, फिल्म, टेलीविजन है ना, इसके अलावा वीडियो गेम्स में आजकल कहीं ना कहीं थ्री डी वॉइस या स्पेटियल वॉइस का यूज किया जा रहा है। ओके, तो फोन कॉल करने वाली पहली कंपनी कौन बनी है स्पेटियल ऑडियो के आधार पर? तो ये बनी है नोकिया। आगे आ जाएं, ओडिशा के मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी को मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ दिलवाई? मतलब ओडिशा के राज्यपाल कौन है? आपको पता है सीएम पद की शपथ सीएम को कौन दिलवाते हैं? तो राज्यपाल दिलवाते हैं। ओडिशा के राज्यपाल हैं वर्तमान में रघुवर दास। तो ओडिशा के नए सीएम बने हैं मोहन चरण माझी। ओडिशा में कौन जीता था? बीजेपी। तो बीजेपी के मोहन चरण माझी ओडिशा में नए सीएम बने और इन्हें सीएम पद की शपथ दिलवाई है रघुवर दास ने। ओके, 4 जून को ओडिशा विधानसभा में चुनाव हुए थे, परिणाम घोषित हुए। 147 विधानसभा सीटों में से 78 सीटें जीती है किसने? बीजेपी ने। 78 सीटें जीतकर अपनी गवर्नमेंट बनाई। 12 जून को मोहन चरण माझी ओडिशा के सीएम नियुक्त किए गए और इन्हें सीएम पद की शपथ दिलवाने वाले राज्यपाल हैं ओडिशा के रघुवर दास। डन। रग-, आ, मोहन चरण माझी के पहले 24 साल तक ओडिशा के सीएम रहे हैं कौन? नवीन पटनायक। लेकिन इस चुनाव में इनकी पार्टी हार गई है। 2000 से लेकर 2024 तक 24 साल सीएम रहे हैं। अब सीएम कौन बने? मोहन चरण माझी ओडिशा के। इसके अलावा एक और राज्य जहां पर हाल ही में चुनाव हुआ था, आंध्र प्रदेश है, उसके सीएम बने चंद्रबाबू नायडू, उनकी भी बात करेंगे। लेकिन देखिए मोहन चरण माझी के साथ साथ ओडिशा में दो डिप्टी सीएम भी बने हैं, प्रभाती परिदा और कनक वर्धन सिंह देव। ये दो बने हैं डिप्टी सीएम और सीएम कौन बने? मोहन चरण माझी। आंध्र प्रदेश की बात कर रहे थे तो आंध्र प्रदेश में तेलुगु देशम पार्टी टीडीपी के चंद्रबाबू नायडू चौथी बार आंध्र प्रदेश के सीएम बने और इन्हें सीएम पद की शपथ दिलवाई है किसने? एस अब्दुल नजीर ने, जो कि आंध्र प्रदेश के राज्यपाल के पद पर है। ओके, ठीक है, यहां तक क्लियर हो जाता है। इसके अलावा जनसेना पार्टी के प्रमुख साउथ के एक एक्टर हैं सुपरस्टार पवन कल्याण, इन्होंने डिप्टी सीएम पद की शपथ ली है आंध्र प्रदेश में। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश के सीएम कौन हो जाते हैं? तो आंध्र प्रदेश के सीएम हो जाते हैं चंद्रबाबू नायडू, स्पेशली याद रखिएगा। ओके, आग, अगला क्वेश्चन, भारत और जापान के बीच में संयुक्त नौसैनिक अभ्यास जीमेक्स 2024 का आयोजन कहां किया जा रहा है? तो पहली चीज, नेवल एक्सरसाइज है जीमेक्स किसके मध्य में? इंडिया और जापान के मध्य में। 2024 में इसका आयोजन किया जा रहा है योकोसुका, जो कि जापान का एक प्लेस है। इंडियन नेवल एक्सरसाइज जीमेक्स 2024। यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज कि ये आठवां संस्करण है, जापान के योकोसुका में आयोजित किया जा रहा है, आठवां संस्करण। ठीक है, भारत की ओर से जो नौसैनिक युद्धपोत भेजा गया वो है आईएनएस शिवालिक। देखिए जापान का युद्धपोत जापान वाले पढ़े, हम तो हमारा पढ़ेंगे। आईएनएस शिवालिक ये भारत की ओर से पार्टिसिपेट करने के लिए भेजा गया है इस नेवल एक्सरसाइज में। आठवां संस्करण है, इसके पहले सातवां संस्करण 2023 में आयोजित किया गया था विशाखापट्टनम में, भारत के आंध्र प्रदेश में। ठीक है ना। इसके उद्देश्य की बात करें, उद्देश्य क्या है? तो हिंद जो प्रशांत महासागर क्षेत्र है वहां की सुरक्षा को मजबूत करना, दोनों देशों की नेवल जो पावर है उनको इंक्लूड करके प्रशांत महासागर के क्षेत्र की रक्षा करना और चीन से प्रशांत महासागर को बचाना, इस एक्सरसाइज को आयोजित किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। तो जिमेक्स हो गई भारत और जापान के मध्य में। भारत और जापान की जो थल सेना है उनके मध्य में एक और युद्धाभ्यास आयोजित किया जाता है धर्म गार्जियन, और भारत और जापान की एयरफोर्स के मध्य में आयोजित किया जाता है शिन्यू मैत्री। तो जिमेक्स, धर्म गार्जियन और शिन्यू मैत्री, ये भारत और जापान के मध्य में आयोजित की जाने वाली एक्सरसाइज है, अलग अलग। ठीक है, आगे आ जाएं। हाल ही में भारतीय सेना द्वारा कौन सा मॉनिटरिंग सिस्टम लॉन्च किया गया? तो भारतीय सेना के द्वारा, इंडियन आर्मी के द्वारा हाल ही में एक मॉनिटरिंग सिस्टम लॉन्च किया गया है जिसे नाम दिया गया विद्युत रक्षक। वैसे विद्युत रक्षक हाल ही में भारतीय सेना के उप प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी के द्वारा लॉन्च किया गया। अभी हमने इनको पढ़ा है, ठीक है ना। तो इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है मॉनिटरिंग सिस्टम को विद्युत रक्षक। इंडियन आर्मी के साथ मिलकर आईआईटी दिल्ली स्थित एक फाउंडेशन है, foundation for innovation and technology transfer, इन दोनों ने मिलकर विद्युत रक्षक को डेवलप किया है। उद्देश्य क्या है? तो भारत में सेना के लिए ट्रैकिंग और सुरक्षा को नियंत्रित करना और उनके ट्रैकिंग और सुरक्षा और नियंत्रण को इंटरनेट ऑफ थिंग्स या फिर डायरेक्ट कहा जाए इंटरनेट से जोड़ना, जीपीएस सिस्टम से जोड़ना, ताकि इंडियन आर्मी के अंदर सुरक्षा को मजबूत किया जा सके, जो सैन्य क्षमता है इसको ट्रैक किया जा सके। यह मुख्य उद्देश्य विद्युत रक्षक का। तो इंडियन आर्मी में हाल ही में से लॉन्च किया गया। चर्चा में रहा वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व भारत के किस राज्य में स्थित है? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व ये स्थित है मध्य प्रदेश राज्य में। आंसर ए, काफी सुर्खियों में रहता है ये टाइगर रिजर्व है वीरांगना दुर्गावती, सही है।
यहां पर अभी ये सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि चार सींग वाला एक मृग यहां पर दिखाई दिया है, चौसिंघा इसे कहा जाता है। जैसे मध्य प्रदेश का एक कान्हा किसली नेशनल पार्क है, तो मध्य प्रदेश के पूर्व में कान्हा किसली नेशनल पार्क में बारह सिंगा पाया जाता है, एमपी का राज्य पशु भी बारह सिंगा। उसी तरीके, क्योंकि उसके सींग जो होते हैं ना बारह सिंगा के, वो आपको बहुत सारे दिखाई देंगे, तो बारह सिंगा। अब ये चार सींग वाला है तो इसको नाम दिया गया चौसिंघा, ठीक है ना। तो एक मृग है चौसिंघा जो कि यहां पर दिखाई दिया है रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व में। मध्य प्रदेश के सागर जिले में इस टाइगर रिजर्व का अधिकतर क्षेत्र फैला हुआ है, ठीक है ना। नौरादेही अभ्यारण्य से टच होकर लगता हुआ दिखाई देता है। काफी क्षेत्रों को मिलाकर दुर्गावती टाइगर रिजर्व को एमपी में डेवलप किया गया है। चार सींग वाले मृग का अगर हम साइंटिफिक नेम देखें तो ट्रेटासेरस कॉर्डिकॉर्निस इसका साइंटिफिक नेम है, ठीक है। टेट्रासेरस किसका? चौसिंघा का, या फिर चौसिंघा भी डायरेक्ट इसको बोल दिया जाता है। अब इसका अगर हम निवास देखें तो हिमालय के दक्षिण से लेकर मैदानी इलाकों से लेकर दक्षिण में दक्कन के पठार तक ये देखने को मिल सकते हैं। आईयूसीएन की रेड डेटा बुक में इनको असुरक्षित सूची में शामिल किया गया है, मतलब संकटग्रस्त सूची में जगह दी गई है आईयूसीएन की रेड डेटा बुक में। ओके, तो रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व में ये मिला है, तो रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। अगला, ब्रिक्स के विस्तार के बाद पहली मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन कहां किया गया? ब्रिक्स जानते हैं आप, पांच देशों का एक संगठन था, ब्रिक्स के नाम से इसे जाना जाता था। पांच देश कौन? ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना। पहले ये चार देश मेंबर बने थे, आगे चलकर साउथ अफ्रीका भी जुड़ता है इससे, और ये पांच देश हो जाते हैं। पहले ब्रिक रहता है, फिर बन जाता है ब्रिक्स। हाल ही में 2024 में इसमें पांच नए देशों की एंट्री हुई और ये देश हो गए अब दस, ब्रिक्स प्लस इसका नाम हो गया। अब जब ये ब्रिक्स प्लस बना 2024 में, तो उसके बाद इसकी पहली मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन हाल ही में किया गया है रशिया में। कहां पर? रशिया में। देखो पांच नए मेंबर कौन आए? मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और यूएई। अर्जेंटीना भी आना था, 2023 में घोषणा की गई थी कि अर्जेंटीना भी आएगा, लेकिन अर्जेंटीना ने आखिरी में मना कर दिया कि हमको ब्रिक्स की सदस्यता नहीं चाहिए। उनका कुछ भी इंटरनल प्रॉब्लम हो सकता है, पर अर्जेंटीना शामिल नहीं हुआ। छह देश शामिल होते तो ग्यारह हो जाते, लेकिन अर्जेंटीना बाहर है तो अभी दस देश है ब्रिक्स में, ठीक है। एक जनवरी 2024 को ये नए पांच देश शामिल हुए थे और इनके शामिल होने के बाद पहली बार ही मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन किया जा रहा है रशिया में। वैसे ब्रिक्स का गठन चार देशों ने मिलकर 2006 में किया था।
ब्राजील, रशिया, इंडिया और चाइना। 2009 में इसमें शामिल हुआ था कौन? 2009 में शामिल हुआ था इसमें, सॉरी 2010 में शामिल हुआ था दक्षिण अफ्रीका। 2009 में ब्रिक्स की पहली बैठक आयोजित हुई थी रशिया में। तो 2006 में गठन हो गया, 2010 में पांचवा मेंबर आया दक्षिण अफ्रीका, और अब पांच और मेंबर आए हैं 2024 में। पहली बैठक ब्रिक्स की कहां हुई? रशिया में। और अब जब ब्रिक्स में 10 देश हो गए तो उसके बाद पहली मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन भी कहां किया गया? रशिया में। ओके, वर्ल्ड की टॉप इकोनॉमी वाले देशों का एक समूह है जो कि आपस में मिलकर एक गठबंधन बनाते हैं ब्रिक्स के नाम से। 2024 में ये पांच देश शामिल हुए, अभी मैंने आपको बताया। यहां पर पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2009 में हुआ था रशिया में, और 15वां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 में हुआ था ब्राजील में। ओके, आगे आइए। मुख्यमंत्री निजुत मोइना योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? योजना का नाम क्या है? निजुत मोइना योजना। यह शुरू की गई है हाल ही में असम राज्य में। कहां पर? असम में। ठीक है, तो असम में इस योजना को हाल ही में असम के सीएम के द्वारा लॉन्च किया गया है और इसकी घोषणा बजट 2023-24 में पहले ही की जा चुकी थी। उद्देश्य क्या है? तो असम राज्य में इलेवेंथ से लेकर पोस्ट ग्रेजुएशन तक की जो छात्राएं हैं उन्हें आर्थिक सहायता प्रदान करना इस योजना का मुख्य उद्देश्य था, ताकि राज्य में जो बालिकाएं हैं उनको सशक्त बनाया जा सके और जो फैमिलीज हैं असम में वो बच्चियों को पढ़ाने के लिए मोटिवेट हो, मोटिवेट हों, क्योंकि भाई स्कॉलरशिप तो मिल ही रही है, पैसा तो मिल ही रहा है, तो लालच में ही सही मोटिवेट हो, जिससे बाल विवाह को भी असम राज्य में रोका जा सके। ठीक है, तो योजना का नाम क्या है? याद रख, याद रखना, मुख्यमंत्री निजुत मोइना योजना असम राज्य सरकार के द्वारा हाल ही में राज्य में लॉन्च की गई। महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण से संबंधित है, छात्राओं के आर्थिक सशक्तिकरण से ऐसा बोल सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन, जून में जारी की गई वर्ल्ड बैंक की ग्लोबल इकोनॉमी प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में भारत की इकोनॉमी कितने प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है? तो यह अनुमान वर्ल्ड बैंक ने लगाया है भारत की इकोनॉमी के लिए 8.2% की दर से बढ़ने का। यह रिपोर्ट कौन सी आई है? Global economic prospect report, world bank की रिपोर्ट है। इसने बोला है फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में भारत की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो 8.2% रहेगी। ओके, वैसे इसके पहले भी ये भारत की इकोनॉमी ग्रो, ग्रोथ का अनुमान दे चुका है। ठीक है, पहले इसने भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ का अनुमान जो लगाया था, अब जनवरी में लगाया था तब इसने 1.9% कम का अनुमान लगाया था और अब इसने अपने अनुमान को 1.9% बढ़ाकर 8.2% किया है इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ का। ठीक है, मतलब 2023-24 में भारत की इकोनॉमिक जो ग्रोथ है वो 8.2% रहेगी, ऐसा वर्ल्ड बैंक का कहना है इस रिपोर्ट में। ठीक है, इसके अलावा इसने यह भी कहा है कि आने वाले तीन वर्षों में भारत जो है 6.7% की एक स्थिर वृद्धि दर्ज करेगा इकोनॉमी में, जो कि पूरे वर्ल्ड में एक प्रमुख अर्थव्यवस्था के रूप में सबसे तेजी से उभरने वाली इकोनॉमी होगी इंडिया। और वर्ष 2024 में वैश्विक आर्थिक वृद्धि दर इसने 2.6% तक स्थिर रहने का अनुमान लगाया है और उसके अगले दो वर्षों में वैश्विक वृद्धि दर बढ़कर औसतन 2.7% तक पहुंचेगी, यह वर्ल्ड बैंक को उम्मीद है। इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आप याद रखेंगे तो आपका काम हो जाएगा। इंडिया के लिए फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसका अनुमान वर्ल्ड बैंक ने जून 2024 में कितने परसेंट का लगाया है, तो 8.2% का लगाया है। डन। तो यहां पर 13 जून के सभी करंट अफेयर क्लियर हो जाते हैं। अब हम बात करेंगे लास्ट डे के करंट अफेयर के रिवीजन की। ठीक है, पहला क्वेश्चन, वैसे कल हमने जो भी पढ़े थे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और आपको इजीली समझ में आ गए होंगे, तो आप इजीली आंसर कर पाओगे। FIH hockey men's junior world cup 2025 का आयोजन कहां किया जाएगा? तो ये कहां किया जाने वाला है 2025 में? इंडिया में। ठीक है, world day against child labour 2024 की थीम क्या है? तो let's act on our commitments and child labour, ये थीम है 2024 में world day against child labour की। आठवीं लोकसभा के संबंध में गठित मंत्रालय के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो रक्षा मंत्रालय अमित शाह के पास है, गृह मंत्रालय राजनाथ सिंह के पास है, सॉरी सॉरी रक्षा मंत्रालय करेक्ट कीजिएगा राजनाथ सिंह के पास है, गृह मंत्रालय अमित शाह के पास है, सड़क परिवहन नितिन गडकरी और स्वास्थ्य मंत्रालय जगत प्रकाश नड्डा। अगर हम जोड़ी देखेंगे कहां मिल रही है तो भाई रक्षा मंत्रालय ए का टू, ये हमारा आंसर हो जाता यहां पर। कल हमने डिस्कस किया था, ठीक है ना, करेक्ट कीजिएगा इसको। The state of world fisheries and aquaculture 2024 report किसके द्वारा जारी की गई? तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट कौन? तो कौन बनी? अनामिका राजीव। हाल ही में खबरों में रहा मोंगला बंदरगाह किस देश में स्थित है? तो मोंगला पोर्ट कहां पर है यह देखने को मिलेगा हमको बांग्लादेश में, है ना, पढ़ा था हमने। हाल ही में खबरों में रहा मोंगला बंदरगाह किस देश में? बांग्लादेश हो गया हमारा आंसर। एक चटगांव पोर्ट भी हमने पढ़ा था, वो भी कहां पर है? बांग्लादेश। भारत के किस राज्य में महाराणा प्रताप पर्यटन सर्किट बनाया जाएगा? तो राजस्थान में बनाया जाएगा।
पीएम आवास योजना के तहत तीन करोड़ नए घर बनाने का फैसला लिया गया, ये योजना कब शुरू की गई थी? तो ये शुरू की गई थी जून 2015 में। किस देश के उपराष्ट्रपति सोलोस क्लास चिलीमा का हाल ही में निधन हो गया? तो ये उपराष्ट्रपति थे मलावी के, जो कि एक अफ्रीकी देश है। चर्चा में रहा लेप्टोस्पाइसा या फिर इसको कहा जाता है लेप्टोस्पायरोसिस संक्रमण किसके कारण फैलता है? तो ये फैलता है किसके कारण? बैक्टीरिया के कारण। ठीक है, अब आ जाते हैं लास्ट डे के क्वेश्चन ऑफ द डे पर। आंसर देखना है हमको इनके। मनिका बत्रा किस खेल से संबंधित है? तो यह संबंधित है टेबल टेनिस से। टेबल टेनिस की खिलाड़ी Manika Batra. International table tennis federation का मुख्यालय कहां पर है? तो इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के लुसाने में। ग्रैनी ग्रैनीज ट्री क्लाइंबिंग किसके द्वारा लिखित बुक है? तो यह लिखी है रस्किन बॉन्ड ने, जो कि एक English भाषा के लेखक है। तो आंसर मिल जाता है टेबल टेनिस की मनिका बत्रा, हेडक्वार्टर लुसाने स्विट्जरलैंड में है और बुक है रस्किन बॉन्ड की। मिड वीडियो में जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे हैं, जैसे FIH hockey men's junior world cup 2023 में रनर अप कौन था? तो जर्मनी ने फ्रांस को हराया था उस जूनियर वर्ल्ड कप में। ओके, फिर हल्दी घाटी वॉर पूछी थी मैंने आपसे, तो यह हुई है 18 जून 1576 में महाराणा प्रताप और अकबर की सेना के मध्य में। तो बिल्कुल सही आंसर आया है पम्मी कुमारी का। वैसे मिड वीडियो में जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे, अधिकतर स्टूडेंट ने तो उसके आंसर ही नहीं किए, जितने भी कमेंट मैंने देखे उन्होंने कलेक्ट ही नहीं किया क्वेश्चंस को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। ओके, कोई ना, आज के सेशन में जो मैंने आपसे पूछा उनका आंसर कर दीजिएगा। आई होप सेशन पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। Course Of the Day की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर आप कोर्स को अवेल कर सकते हैं। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के Current Affairs में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ते रहिए डेडिकेशन के साथ। कल मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।